पांचवा इशू जो है हमारा pakistan के करंट इश्यूज के अंदर, that is foreign policy in changing world. ये बहुत बड़ा इशू है pakistan का। कुछ क्लैरिटी हो रही है? अभी वर्ल्ड चेंज हो रहा है तो pakistan को इस चेंजिंग वर्ल्ड ऑर्डर में foreign policy के तीन इश्यूज हैं। कितने इश्यूज हैं? तीन इश्यूज हैं। पहला इशू है कौन सा? ग्लोबल रीअलाइनमेंट, कि ग्लोबली रीअलाइनमेंट हो रही हैं, यानी कि आ-, आपके अलायंसेस शिफ्ट हो रहे हैं, यानी कि एक स्टेटस को वर्सेस रिविजनिज्म की बात हो रही है, पूरे डिटेल में बनाया बताया हुआ है, याद है आप लोगों को। दूसरा जो आपका चैलेंज है इसी चेंजिंग वर्ल्ड ऑर्डर में, that is evolving world order. World order evolve हो रहा है, यानी कि पहले था आपका यूनिपोलर और अभी कहां पे जा रहा है? मल्टीपोलर के अंदर ये आपका शिफ्ट हो रहा है वर्ल्ड ऑर्डर। तीसरा जो आपका चेंजिंग वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर क्या है? Projecting positive reality और इमेज ऑफ pakistan, कि हम इस पूरे चेंजिंग वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर pakistan का एक सॉफ्ट इमेज कैसे प्रोजेक्ट कर सकते हैं। तो ये तीन pakistan के लिए सबसे बड़े प्रॉब्लम्स हैं foreign policy में। पहला प्रॉब्लम यह है कि ग्लोबल रीअलाइनमेंट में हम कैसे डील करेंगे, दूसरा प्रॉब्लम यह है कि इवॉल्विंग वर्ल्ड ऑर्डर में हम कैसे आगे चलेंगे, और तीसरा चैलेंज क्या है हमारे लिए कि हम pakistan की पॉजिटिव रियलिटी और सॉफ्ट पावर को किस तरीके से प्रोजेक्ट करेंगे foreign policy में। तो ये इशू है। अभी एक एक करके लेके चलते हैं कि हम हमारे लिए चैलेंजेस क्या हैं इसके अंदर। तो सबसे पहले क्या है आपका ग्लोबल रीअलाइनमेंट। ग्लोबल रीअलाइनमेंट के अंदर क्या है कि आजकल इंटरनेशनल पॉलिटिक्स फ्लूइड स्टेट के अंदर है, है कि नहीं है? फ्लूइड स्टेट क्या होती है? चेंजेबल है, आपको पता नहीं लग रहा है कौन कहां कैसे जा रहा है, मतलब कि it has become unpredictable. Don't talk with each other, ठीक है? It has become unpredictable, ठीक है, आपको पता नहीं चल रहा है। दूसरा क्या है आपका ग्रेट पावर्स का कंपटीशन क्या हो रहा है, आहिस्ते आहिस्ते बढ़ता जा रहा है। यानी एक तरफ अमेरिका स्टेटस को है तो रिविजनिज्म के सूरत में कौन आए हैं सामने? चाइना एंड रशिया आ गए यहाँ पे, ठीक है, तो ये आ गए। तो इसलिए क्या है कि अभी जो पॉलिटिक्स है वो किस सेंस में चली गई है, अभी पॉलिटिक्स चल रही है, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स जा रही है इशू बेस्ड पार्टनरशिप, यानी कि जिन स्टेट्स के पास इश्यूज ज्यादा हैं वो उन इशू बेस्ड पार्टनरशिप अपनी बना रही है। कुछ क्लैरिटी हो रही है? यानी कि वर्ल्ड अभी ग्लोबलाइजेशन से शिफ्ट होके जा रही है कहां पे? रीजनलिज्म की तरफ, यानी रीजनल अलायंसेस बढ़ रहे हैं।
ग्लोबल अलायंसेस से चीजें शिफ्ट होकर कहां पे जा रही हैं? रीजनल अलायंसेस में, क्योंकि रीजन के इश्यूज डिफरेंट हैं और हर स्टेट उस इशू के बेस पे पार्टनरशिप बना रही है। कुछ क्लैरिटी हो रही है? जैसे pakistan, एससीओ, रशिया, चाइना, ये किस बेस से पार्टनरशिप में आपस में आ रही हैं? अफगानिस्तान के इशू के ऊपर। रीजनल इशू है तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ रही हैं। ईस्टर्न एशियन स्टेट्स ऐसे आ रही हैं, आसियान ऐसे आ रही हैं अपने साथ, तो ये हो रही है। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो जो मैग्नीट्यूड है चेंज का जियोपॉलिटिकल एरिना के अंदर, वो क्या कह रहा है? वो ये कह रहा है कि आपको number one global political developments की सेंस अच्छा होना चाहिए। अगर आप इस चेंजिंग वर्ल्ड ऑर्डर को नहीं समझेंगे और अपनी पॉलिसी बना लेंगे तो आपकी पॉलिसी फायर बैक करेगी कि नहीं करेगी? बिल्कुल करेगी। सो हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि हम इस चेंजिंग रीअलाइनमेंट को प्रिडिक्ट कैसे करते हैं। अगर अच्छा प्रिडिक्ट करेंगे, उन डेवलपमेंट को अच्छा अंडरस्टैंड करेंगे तो पॉलिसी अच्छी बनेगी। अगर हम उसको निगेट करेंगे, अगर हम उसको इग्नोर करेंगे तो क्या फंस जाएंगे। कुछ क्लैरिटी हो रही है? ये बहुत बड़ी बात है वैसे। अगर देख, यहां पे आपको कौन सी अप्रोच चाहिए, प्रोएक्टिव या रिएक्टिव? प्रोएक्टिव अप्रोच चाहिए। तो वी नीड ए प्रोएक्टिव, सबसे बड़ा चैलेंज है। इसी के साथ साथ जो आपके मेजर पावर्स हैं उनकी इन्वेस्टमेंट ज्यादा कहां पे हो रही है? मिलिट्री टेक्नोलॉजीज में हो रही हैं। आप कहां पे खड़े हुए हैं इस मामले में? सिमिलरली तौर पे जो आपका रिन्यूड कंपटीशन है मिलिट्री में, मिलिट्री डोमेन्स में, वो ज्यादा बढ़ रहा है। चाइना अपने मिलिट्री को मजीद मॉडर्नाइज कर रहा है और अमेरिका भी मिलिट्री को, इंडिया भी मिलिट्री को और रशिया भी मिलिट्री को मॉडर्नाइज कर रहा है। तो जाहिर जब ये मॉडर्नाइजेशन ज्यादा होती जा रही है तो इश्यूज भी ज्यादा होते जा रहे हैं। वेयर आर वी? pakistan कहाँ पे है? इंप्लीकेशंस हैं कि नहीं है हमारे यहाँ इसके ऊपर? डायरेक्टली इंप्लीकेशन है। तो क्या है कि दुनिया फोकस कर रही है इनोवेशन पे, दुनिया फोकस कर रही है टेक्निकल एडवांसमेंट के ऊपर, दुनिया फोकस कर रही है कैपिटल अक्यूमुलेशन के ऊपर और एक यंग वर्कफोर्स के ऊपर दुनिया के अंदर फोकस हो रहा है। तो ये जो है ग्लोबल इकोनॉमी को आगे लेके जाएंगी चीजें। वेयर आर वी? हम कहां पे हैं? चैलेंज है कि नहीं है? अगर ये चीज आप अच्छा प्रोडक्ट कर लेते हैं, प्रिडिक्ट कर लेते हैं और पॉलिसी उसके मुताबिक डील कर गए आप, अपॉर्चुनिटी है। अगर नहीं, आप अपने मसाइल में लगे रहे तो फिर दुनिया निकल जाएगी। और इसको डील इंडिया कर रहा है, इंडिया प्रिडिक्ट कर रहा है चीजों को और इंडिया उसके अकॉर्डिंगली चल रहा है। हमारा शायद वो विजन नहीं है। कुछ साल पहले था, कुछ साल आपने देखा था एक नैरेटिव शेप हो गया था कि आपको थोड़ा बहुत पता चल रहा था दुनिया के बारे में क्या चीजें कैसी हो रही हैं, समझ आ रही है? बट रिसेंटली अभी हम दोबारा रिग्रेस करके वहां पे जा रहे हैं। कुछ क्लैरिटी हो रही है? तो ये आपका ग्लोबल रीअलाइनमेंट समझ आई है कैसे हो रही है और हम कहाँ पे हैं? आपने कहा है कि नो वेयर, मैंने नहीं कहा, ठीक है।
दूसरा कौन सा इशू है जो दुनिया के अंदर changing world order, foreign policy in evolving world order. तो वर्ल्ड ऑर्डर इवॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा है? It has been evolve from unipolar to multipolarity की तरफ आ रहा है। तो pakistan एक को एक डायनामिक सेल्फ कॉन्फिडेंट अप्रोच की जरूरत है चेंजिंग वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर, कि how we will keep balance, हम बैलेंस कैसे मेंटेन रखेंगे इस इवॉल्विंग वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर। और जो इस इवॉल्विंग वर्ल्ड ऑर्डर के कैरियर्स हैं, वो जो कंट्रीज मेजर पावर्स, उनके साथ हम बैलेंस को कैसे मेंटेन रखेंगे। तो वी नीड क्या है, ट्रेडिशनल पॉलिसी डिप्लोमेसी की जरूरत है हमें, हम उसको कैसे लेके चलते हैं। This is a big challenge, है कि नहीं है? बैलेंस को मेंटेन करना चैलेंज है कि नहीं है pakistan को, है ना? तो pakistan की जो इकोनॉमिक डिप्लोमेसी है वो कितना काम दे सकती है इस चेंजिंग वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर? Even though we are focusing, हम किस पे फोकस कर रहे हैं? Geo strategic to geo economics के ऊपर। पर ये मैंने कहा ना कि कहना तो आसान है, बट इसकी इंप्लीमेंटेशन डिफिकल्ट है, क्योंकि इवॉल्विंग वर्ल्ड ऑर्डर है, वर्ल्ड पावर्स डिफरेंट है, दुनिया के जो पावर सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो डिफरेंट है वर्ल्ड ऑर्डर्स की। तो एक तरफ अमेरिका है, दूसरी तरफ चाइना है, रशिया है, तो आप तीनों को बैलेंस कैसे करेंगे? और उस बैलेंस में जो आपने geo strategic to geo economic policy ली है वो आप कैसे कैपिटलाइज करवाएंगे? चैलेंज है कि नहीं है? This is the biggest challenge for Pakistan. तो इसलिए जो pakistan का इकोनॉमिक पॉलिसी और इकोनॉमिक डिप्लोमेसी पे फोकस है, ह्यूमन रिसोर्स को के ऊपर फोकस है, हमारे यहाँ जो राइट स्किल है क्या वो है या नहीं है? है हमारे पास? मैंने उस टाइम भी बताया था, आपका लेक्चर था जियो स्ट्रेटेजिक से जियो इकोनॉमिक के, भाई आप लोगों ने कह तो दिया है जियो स्ट्रेटेजिक से जियो इकोनॉमिक्स की तरफ, मुझे बताएं जियो इकोनॉमिक में आपके पास रिसोर्सेज हैं, आपके यहाँ इंडिजिनस इंडस्ट्री है, आप इसको कैपिटलाइज करा सकते हैं, ह्यूमन रिसोर्स है, आपके यहाँ जो इन्वेस्टमेंट करने हैं उसके लिए फैसिलिटीज हैं आपके पास। It is too difficult, कैसे मैनेज करोगे भाई? चैलेंज है कि नहीं है? तो इवॉल्विंग वर्ल्ड ऑर्डर में आपके पास चैलेंज ही चैलेंज है। Is it clear? Clear हो रहा है? Good, okay. So Pakistan geo economically जो पिविटल लोकेशन है इसकी बात की जाए तो ये तो बड़ी अच्छी बात है भाई, हमारे पास है। बट जब आपके पास ये है, क्योंकि हम एक मेल्टिंग पॉट के ऊपर तो हैं रीजनल और ग्लोबल इकोनॉमिक इंटरेस्ट के अंदर, द थिंग इज कि आप उसको प्रॉपर कैपिटलाइज करवा लेना। देखें जियो इकोनॉमिक में बहुत बात तो अच्छी कर रहे हैं हम लोग, क्योंकि एक तरफ कार्स हैं, रशिया है, सी पैक के साथ चाइना है, इधर आप इंडियन ओशन के अंदर हैं, मिडल ईस्ट है, अफ्रीकन स्टेट है, सारी चीज़ें हैं। जियो इकोनॉमिकली आइडिया बहुत अच्छा है और इसको फॉलो भी करना चाहिए, बट द थिंग इज कि उसकी कैपिटलाइजेशन बड़ी डिफिकल्ट है।
क्योंकि आपके यहाँ थोड़ा कनेक्टिविटी का इशू है, है कि नहीं है? आपके यहाँ सिक्योरिटी का इशू है, आपके यहाँ इंडिजिनस इंडस्ट्री नहीं है, आपके यहाँ एफडीआई कम है, तो लोगों को परसू करना, परसुएड करके यहाँ पे लेके आना, इट इज टू डिफिकल्ट। यानी वो तो आपके पास आ जाएं इन्वेस्ट करने के लिए, आप क्या देंगे उनको? आपके पास फिलहाल वो चीज़ें नहीं है। तो चैलेंज है कि नहीं है? है, good. And the last one क्या है आपका? Projecting Pakistan positive reality और पॉजिटिव इमेज और सॉफ्ट पावर। सबसे बड़ा चैलेंज, क्योंकि तारीख में हमने सोचा ही नहीं है कभी। सोचा है कभी कि pakistan का सॉफ्ट इमेज भी होता है, उसको प्रोजेक्ट करने की जरूरत भी है? चलो एटलीस्ट हमने सोचा तो है इसको। कुछ क्लियर हो रहा है यहां तक? तो इसकी अगर बात की जाए तो हमें अपनी वो पॉलिसी जो pakistan के इमेज के साथ एक नेगेटिविटी जुड़ी हुई थी, उस नेगेटिविटी को क्या करने की जरूरत है? रिमूव करने की जरूरत है। दुनिया को बताने की जरूरत है कि भाई आप लोग हमें कहते थे कि भाई हम pakistan जो टेररिज्म है उसकी नर्सरी है और pakistan में ये होता है वो होता है, सारी चीज़ें, ऑल्दो रियलिटी कोई नहीं थी। टेररिज्म में सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ किसने दी हैं? हमने दी हैं, ऐसे ही है। तो हमने सबसे ज़्यादा नुकसान करवाया है अपना, और बाहर यूरोपियन डिसइंफो लैब में pakistan के खिलाफ सारी बातें होती रही, ऐसे ही है। तो वह एक नेगेटिव इमेज आपके साथ लगा हुआ है, उस इमेज को क्या करने की जरूरत है? खत्म करने की जरूरत है। और कैसे खत्म कर सकते हैं? जब हम इंटरनेशनल कम्युनिटी को ये बताएंगे कि yes we are a responsible state, हम एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट हैं, you can trust in us. कुछ क्लियर है? समझ आ रही है? ये दुनिया को बताना हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज है। तो उसके लिए कोशिश कर रहे हैं। छोटी सी कोशिश कौन सी है कि हमने पॉलिसी को जियो स्ट्रेटेजिक से कहाँ लेके जा गए? जियो इकोनॉमिक्स में लेके आ रहे हैं। चलो इकोनॉमी को बिल्डअप करेंगे, कुछ बेहतरी होगी। दूसरा हमने क्या किया है? दूसरा हमने ये किया है कि रिलीजियस आउटफिट्स को हमने क्या किया है? न्यूट्रलाइज किया है, पाबंदियां लगा दी हैं। और तीसरा हमारी जहादिस्ट पॉलिसी कभी रही थी, उसको हमने क्या किया है? खत्म किया है, डोजियर्स वगैरह। और चौथा हमने क्या किया है, जैसे टूरिज्म और साथ में हमारी जो करतारपुर जैसी कुछ इवेंट्स है हमने कराया दुनिया को बताने के लिए कि नहीं भी हम अच्छे हैं। तो इवन that भी चैलेंज जरूर है pakistan का दुनिया में एक पॉजिटिव इमेज को क्या करना, आगे लेके जाने में। इज इट क्लियर? ज्यादा चीजें समझ आ रही हैं आप लोगों को? ओके, सो आपके पास कुछ अपॉर्चुनिटीज भी हैं और कुछ होप्स भी हैं, इसको जल्दी जल्दी से ले जाएंगे। सबसे पहला आपका होप्स कहां से नजर आती हैं आपको? नेबरहुड से। नेबरहुड में क्या आता है? अफगानिस्तान। डिटेल से पढ़ाया हुआ है। होप्स हैं कि नहीं है? आपका सीपैक किस पे डिपेंड कर रहा है? सारा अफगानिस्तान में डिपेंड कर रहा है। अभी वहां पे क्या आ गई है? स्टेबिलिटी आ गई है अफगान अमेरिका के विड्रॉल के बाद। तो आप सीपैक के काम को मजीद बूस्टर कर सकते हो। हो सकता है कि नहीं हो सकता है? तो आपकी इकोनॉमिक आपको बहुत बड़ा लिवरेज है वहां से, है अफगानिस्तान से।
दूसरा आपका कौन सा है जो आपके नेबर में आता है? चाइना। तो आपका जाहिर है, कुछ होते हैं गंदे गवांडी और कुछ होते हैं अच्छे, तो जो चाइना है आपका अच्छे में से है, ऐसे ही है। तो आपका चाइना है, आपका सी पैक सारा चाइना के साथ हो रहा है, तो चाइना के साथ आपको बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं। और आपका जो तीसरा है वो कौन सा है? इंडिया है। इंडिया के साथ ऑल्दो आपके रिलेशन अच्छे नहीं है, बट आप अगर उसके साथ इक्वल टर्म्स पे डील करें तो इंडिया से आपको अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं। क्या हैं अपॉर्चुनिटीज़? आजकल टमाटर नहीं महंगा हुआ हुआ आपका, ठीक है, तो आप यस, तो आप ट्रेड आपका यस, वो सही बात कर रहे हैं, आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है और काफ़ी चीज़ें आप इंडिया से हासिल कर सकते हैं, ठीक है। बट बात क्या होनी चाहिए, किस बेस पे होनी चाहिए? इक्वल टर्म्स पे होनी चाहिए। और चौथा आपका कौन सा है? ईरान है। ईरान से आपको बड़ा फायदा है भाई, आप टेक्नोलॉजी, ओ सॉरी एनर्जी, और आपकी जो गैस है और आपकी जो इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है, और आपकी जो ट्रांजिट रूट्स हैं वो भी आपके इसके साथ हैं। आपको पता नहीं था जो पाक ईरान गैस पाइपलाइन है वो बनी हुई है, उसकी तरह से सिर्फ यहाँ पे करने की जरूरत है उसको, तो आपकी एनर्जी नीड्स पूरी हो सकती हैं। तो है अपॉर्चुनिटीज नहीं है, ठीक है। और फिर आपका रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड आता है। रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में सबसे पहले क्या आता है आपका? मिडल ईस्ट आता है। तो मिडल ईस्ट में भी आपको सबसे बड़े गल्फ स्टेट के साथ हमारे रिलेशन अच्छे हैं कि नहीं है? कल आपने देखा है वीडियो बड़ी वायरल हुई हुई है, जो यूएई का वो एम्बेसडर है वो खुद डब्बे पैक कर रहा है फ्लड्स के लिए, ठीक है, वो बड़ा ताउन कर रहे हैं यहाँ पे। और अभी आपको पता है जो कतर के अंदर फुटबॉल का वो होना है, टूर्नामेंट होना है, तो उसकी सिक्योरिटी कौन दे रहा है? pakistan दे रहा है। तो हमारे रिलेशन तो अच्छे हैं। तो हमारे सऊदी अरबिया के साथ रिलेशन बहुत अच्छे हैं, पैसे भी देता है हमें, ऑयल की प्रोडक्शंस भी देता है डिफर पेमेंट के ऊपर। इसके अलावा आपके जो पैलेस्टीन के बारे में हमारा क्लियर कट व्यू है, क्या है? टू स्टेट सोल्यूशन, बट जो एक्सेप्टेबल हो किसको? पैलेस्टीनियंस को। हमारा क्लियर व्यू है वो है, तो हम इसराइल के साथ कनेक्शन रखेंगे, वरना हमारा हम इसराइल को रिकग्नाइज नहीं करते। तो हमारा क्लियर व्यू है वहाँ पे। ओआईसी के ऊपर कम आ, हम उसके बात करते हैं। हम टर्की के साथ ब्रदरली टाइज रखने के ऊपर बिलीव करते हैं। कुछ क्लियर हो रही है चीज़ें? तो हम तो कहते हैं भाई अफ्रीका के साथ रिलेशन हम रखेंगे इक्वल टर्म्स के ऊपर, ऑल्दो ज़्यादा कोशिश नहीं की है, बहरहाल हमारी बातें चल रही हैं। कुछ क्लियर हो रही है चीज़ें? अपॉर्चुनिटीज है ना आपके पास, यहाँ से आप चीज़ें काफ़ी अचीव कर सकते हैं। इसी के साथ आपका क्या है? यूनाइटेड स्टेट्स। हमारा क्लियर कट व्यू है, क्या व्यू है कि Pakistan does not subscribe to camp politics. Camp politics मतलब अलायंस, किसके दरमियान? चाइना और यूनाइटेड स्टेट्स। भाई हम किसी कैंप पॉलिटिक्स का हिस्सा नहीं है। अभी इंटरेस्टिंगली पैराडॉक्स है, इस हुकूमत से पहले हम कैंप का हिस्सा थे, किस कैंप का हिस्सा थे? और अभी किसका बनने जा रहे हैं? यूएसए का हो रहा है।
इकोनॉमिकली नहीं है।
ठीक है, मतलब कहने की बात है, ठीक है, समझ आ रही है। तो pakistan यूनाइटेड स्टेट के साथ इक्वल टर्म्स पे बात कर सकता है कैंप पॉलिटिक्स का हिस्सा बने बगैर। कुछ क्लियर हो रहा है? <clears throat> इसी के साथ साथ आपका यूनाइटेड किंगडम है इसके, और यूरोपियन यूनियन है आपका, और rest of the European states है, इनके साथ भी रिलेशन अच्छे हो सकते हैं क्योंकि हमारा डायस्पोरा बहुत ज़्यादा है वहाँ पे, ऐसे ही है ना। तो वहाँ से आपका फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ सकती है यहाँ पे। कुछ क्लैरिटी हो रही है यहाँ तक? पीपल टू पीपल कनेक्शन होना चाहिए तो बेहतर हो जाएंगी चीज़ें, क्योंकि यूरोपियन स्टेट से आप और कुछ नहीं कर सकते, दो चीज़ें ले सकते हैं। नंबर वन डायस्पोरा यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, दूसरी टेक्नोलॉजी। समझ आ रही है? ये चीज़ें आपकी अचीव हो सकती हैं। और यूरोपियन यूनियन के साथ तो आप ट्रेड भी कर सकते हैं। अभी था ना हमारा जीपीएस, जीएसपी जो प्लस हमारा स्टेटस था, तो वो था, अगर वो हो जाए तो हमें काफ़ी ज़्यादा फायदा हो सकता है अगर हम रिलेशन अच्छे बनाए, बस शर्त ये है कि उसके अंदर डील कर लें हम। और देन आपका क्या है, सेंट्रल एशिया एंड यूरोप, मैंने इसको डिटेल से आपको बताया हुआ है। सेंट्रल एशिया में कितने इंटरेस्ट हैं हमारे, बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं एनर्जी में पर्टिकुलरली, और रशिया में भी आपकी एनर्जी में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट हैं आप लोगों के। इज इट क्लियर? यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो रही हैं? गुड। इसकी भी सोल्यूशन क्या है, वही पॉलिसी रिकमेंडेशन सेम सेवन चीज़ों के ऊपर। इसमें डिटेल से मैंने पढ़ाया हुआ है, याद है आप लोगों को foreign policy में। तो इससे बस थोड़ा सा ट्रेलर लेते हैं और अगले टॉपिक पे हम चलते हैं। तो पॉलिसी रिकमेंडेशन में पहले किस चीज़ की जरूरत है? बैलेंस्ड foreign policy की, है कि नहीं है? है ना, हम सबका हिस्सा नहीं बन सकते, बैलेंस्ड होना चाहिए। बैलेंस होना वैसे भी ठीक है, इस्लाम भी हमें कहते हैं ना मियाना रवी इख्तियार करो, है ना, एक्सट्रीम ना बनो। और दूसरा क्या है, pakistan का प्रोएक्टिव और self confident foreign policy approach use करना जरूरी है। इस पे मैंने foreign policy में डिटेल से आपको दी हुई हैं सजेशंस, याद आ रही है आपको? इंस्टीट्यूशनल कैसे बिल्डअप करना है, सॉफ्ट इमेज कैसे करना है, बैलेंस कैसे करना है। भाई चेंजिंग foreign policy पैराडाइम नहीं पढ़ाया था आपको pakistan का उस लेक्चर के अंदर, ठीक है, क्लैरिटी है यहाँ तक। तो हम इस तरीके से इस चेंजिंग वर्ल्ड ऑर्डर में, इस ग्लोबल रीअलाइनमेंट के अंदर हम डील कर सकते हैं और सर्वाइव कर सकते हैं। इज इट क्लियर? यहाँ तक क्लैरिटी है? तो ये हमारा था कौन सा टॉपिक, पांचवा।